आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, studyiq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारा राष्ट्रीय जानवर national animal tiger, inter state tiger relocation project fail हो चुका है दोस्तों। पहला ये इंटर स्टेट टाइगर रिलोकेशन, मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में tiger को भेजना। क्यों भेजना? जहां पे tiger की पॉपुलेशन ज्यादा है वहां से कुछ बाघों को निकालो, और जहां पे tiger की पॉपुलेशन कम है वहां पे शिफ्ट कर दो। Simple concept. लेकिन ये फेल हो चुका है। ये पहला project क्यों फेल हुआ है हम इस लेक्चर में जानेंगे। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं दोस्तों, आप जरूर अवेल करें और इंस्टा पे मुझे आप फॉलो कर सकते हैं। वेंसडे को सुंदरी, जो कि एक टाइग्रेस है, एक बाघिन है, मुझे बचपन में मैं एक शेर पालने का बहुत मन था, अभी भी बहुत है, बहुत क्यूट होते हैं, मतलब बहुत प्यारे होते हैं, कैट फैमिली से आते हैं। फिर उसके बाद मेरे मम्मी पापा ने मुझे समझाया कि बेटा शेर आए, तुम शेर को नहीं पालोगे, वो तुमको पाल लेगा, तो इसीलिए <laughs> खतरनाक ऐसे सपने ना देखो जिससे तुम तो खतरे में आ ही जाओ, साथ ही साथ पूरा मोहल्ला खतरे में आ जाए। बट एनीवे, शेर पालना तो इलीगल है। तो वेंसडे को सुंदरी जो है उसको वापस लाया गया। 2018 में एमपी से उड़ीसा भेजा गया था। महावीर और सुंदरी, महावीर एक tiger था, सुंदरी एक टाइग्रेस थी, एक बाघिन थी। अब वापस उड़ीसा से एमपी ले आए हैं ये। लगभग दो साल चार महीने दोनों ने बिताए। महावीर तो मर गया, एक बाघ मर गया, सुंदरी भी ना मर जाए इसलिए उसको वापस ले आया गया है। यह प्रोसेस था नेशनल टाइगर conservation अथॉरिटी, कमाल का काम किया एनटीसीए ने। एनटीसीए 2005 में फाउंड किया था, स्टैब्लिश किया था, wildlife प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर आता है ये। tiger को बचाना है। अब tiger की पॉपुलेशन दोस्तों बढ़ भी तो गई है, ठीक है, तो ढाई हजार के आसपास है tiger की पॉपुलेशन, एग्जैक्ट आंकड़ा मैं भूल गया। तो एनटीसीए की बात करें तो आप समझिए कि ये इनका project, इसके ये जो टाइगर रिलोकेशन का project था इसके अंदर आता था। एनटीसीए ने आठ करोड़ रुपए भी दिए थे, पूरे project में उन्नीस करोड़ रुपए खर्च हुए थे। तीन पेयर्स को भेजना था, टोटल छह टाइगर्स, मतलब एक मेल एक फीमेल, तीन पेयर्स को भेजना था उड़ीसा, उड़ीसा के सतकोशिया में। लेकिन दोस्तों ये बहुत अच्छा काम नहीं कर पाया। टाइगर रिलोकेशन project था क्या, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। 2018 में इसको शुरू किया गया था। टोटल छह पेयर्स, तीन पेयर्स को भेजना था, मतलब छह टाइगर्स को। शुरुआत में एक पेयर को भेजा गया। एक था मेल महावीर, जो कि एक बाघ था, tiger था। बाघ और शेर में फर्क होता है, आपको पता है बाघ और शेर, बाघ क्यों नहीं है किंग ऑफ द जंगल? मैंने जब कंपेयर किया तो tiger is more powerful than lion.
लेकिन लायन का एक्सपीरियंस ऐसा है, उसका ऐसे ट्रीटमेंट मिलता है भाई, जो शेर होता है वो खुद कभी शिकार नहीं करता, शेरनियाँ शिकार करती हैं, लेकिन बाघ अकेला घूम जाता है, अकेला जाता है वो, उसको किसी की जरूरत नहीं है, वो अकेला जाता है, मारपीट के खा के वापस आ जाता है। बाघ अकेला शिकार करता है और बाघ शेर से ज्यादा तेज होता है और ज्यादा हैवी होता है, ज्यादा ताकतवर होता है, लेकिन शेर का अपीयरेंस ऐसा है कि उसको किंग ऑफ द जंगल बोला जाता है। डिफरेंस, डिफरेंस हालाँकि दोनों सेम ही फैमिली के हैं। तो टाइगर रिलोकेशन project जो है वो 2018 में शुरू हुआ। शुरुआत में दो tiger को, दो बाघों को भेजा गया। एक था मेल मादा, सॉरी नर, जिसका नाम था Mahavir, from Kanha tiger reserve, Madhya Pradesh, MP में का, एमपी में कान्हा टाइगर रिजर्व है। कान्हा टाइगर रिजर्व में ऑलरेडी अच्छे खासे बाघ हैं। और दूसरा था सतकोशिया, तो एक था नर Mahavir from Kanha tiger reserve और एक जो फीमेल थी मादा सुंदरी फ्रॉम बांधवगढ़ एमपी। कान्हा और बांधवगढ़ में अच्छी खासी टाइगर पॉपुलेशन है कंपेयर करेगा दूसरे टाइगर रिजर्व से। तो इनको शिफ्ट करना था सतकोशिया, जहाँ पे टाइगर पॉपुलेशन घट गई है, लगातार घट गई है, तो टाइगर की पॉपुलेशन को बढ़ाओ। दो ही पर्पस थे यहाँ पे। एक तो जहाँ पे टाइगर पॉपुलेशन, जहाँ के बाघ एक्सेस में है, जैसा शुरू में मैंने बताया था, वहाँ पे घटा के उन एरिया पे लेके जाओ जहाँ पे टाइगर कम है। तो सतकोशिया में कम थे, कान्हा बांधवगढ़ में ज्यादा है, तो सिंपल है, सतकोशिया और कान्हा से, अ, अ, बा-, यहाँ पे बांधवगढ़ और कान्हा से सतकोशिया में शिफ्ट कर दो, खत्म। अब दोनों को सिलेक्ट किया गया, आइडियल थे दोनों। शुरुआत में हम एक पेयर को भेजेंगे, उसके बाद ये पॉपुलेशन बढ़ाएँगे, फिर धीमे धीमे तीन पेयर को भेजेंगे। इस project को आगे बढ़ना था, काफी एम्बिशियस project था, लेकिन दोस्तों ये हो नहीं पाया क्योंकि, अ, यहाँ पे विलेजर्स ने भी प्रोटेस्ट कर दिया। ह्यूमन animal कॉन्फ्लिक्ट से काफी लोगों की जान जाती है। जो टाइगर रिजर्व है, एलिफेंट रिजर्व है, पेरीफेरी में गाँव होते हैं, कई बार तो गाँव अंदर होते हैं, तो कोई भी गाँव वाला नहीं चाहेगा कि हमारे गाँव के आसपास एक बाघ हो। यहाँ तक दोस्तों सुंदरी ने कुछ लोगों को अटैक भी किया था, एक को तो मार दिया था, जिसकी वजह से यह project और फेल हुआ। फिलहाल Satkosia Tiger Reserve के बारे में जान लीजिए और इसको क्यों चुना गया था। पहली बात तो यहाँ पे टाइगर पॉपुलेशन बहुत कम है, ये उड़ीसा में आता है, नौ स्क्वायर किलोमीटर का बहुत बड़ा एरिया है, कोर एरिया 523 स्क्वायर किलोमीटर का है। एनटीसीए के हिसाब से टाइगर पॉपुलेशन की क-, मतलब अच्छा खासा पोटेंशियल है। यहाँ का जो हैबिटेट है बहुत बढ़िया है, जो कंडीशन है बिल्कुल फेवरेबल है और टाइगर पॉपुलेशन यहाँ पे फल फूल सकती है, इसीलिए इसको चुना गया था। 2007 में इसको टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। शुरुआत में सतकोशिया में 12 टाइगर्स थे, लेकिन अब 2018 आते आते 11 साल के अंदर सिर्फ और सिर्फ दो ही टाइगर्स रह गए हैं। तो इसीलिए ये रीलोकेशन ड्राइव थी सतकोशिया में।
लेकिन जैसे ही कुछ ही हफ्तों बाद जैसे ये project शुरू किया तो दोस्तों विलेजर्स ने प्रोटेस्ट कर दिया। अभी मैंने आपको बताया कि हम पगला गए हैं, जो हमारे तुम घर के सामने बाघ खड़ा कर दो वो तो हमको खा जाएंगे। ऊपर से इलेक्शंस आ रहे हैं, तो इलेक्शंस उड़ीसा में आ रहे हैं। नवीन पटनायक 2000 के बाद से लॉन्गेस्ट सर्विंग चीफ मिनिस्टर हैं। बीजू जनता दल, पूरी हिस्ट्री मैंने कवर किया, आप देखिएगा उनकी। तो नवीन पटनायक तो नहीं चाहेंगे ना। देखिए भाई, उड़ीसा में सबसे ज्यादा ट्राइब्स रहती हैं, ठीक है, PVTG particular vulnerable tribal tribal groups भी वहां पे बहुत ज्यादा रहते हैं। तो उड़ीसा का ट्राइबल वोट बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो बिल्कुल भी नवीन पटनायक नहीं चाहेंगे कि किसी तरीके से इनको दुखी किया जाए। इलेक्शंस भी आ रहे हैं, ऊपर से फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफिशियल्स अगर जाते थे, समझाने जाते थे, हालांकि यहां पे ऑफिशियल्स का कहना है कि हमने विलेजेस को कॉन्फिडेंस में लिया था, लेकिन जब वो समझाने जाते थे उनके ऊपर अटैक हो जाता था, विलेजेस इनके ऊपर अटैक कर देते थे, तो कैसे project फिर चलेगा ही नहीं। ऊपर से कोई ट्रस्ट बिल्डिंग नहीं थी, विलेजेस और फॉरेस्ट ऑफिसर्स के बीच में बातचीत हुई नहीं, यह भी बोलना है। सुंदरी का अटैक करना, सुंदरी ने सितंबर में एक औरत को लगभग मार दिया था, अक्टूबर में पैंसठ साल के आदमी को मार दिया, और जो मेल भेजा था, जो कान्हा टाइगर रिजर्व से महावीर को भेजा था, वो मरा पड़ा हुआ मिला, उसका शव मिला। अब यही बताया जाता है कि उसका शव जो था, शव जो था जब उसको मारा गया था उसके कुछ हफ्तों बाद मिला, और पोचिंग, उसका शिकार किया गया था। तो विलेजर्स भी गुस्सा, ऊपर से ये सारे रीजंस, सुंदरी के ऊपर खतरा था। हम बाघों को ऐसे छोड़ तो सकते नहीं है, वैसे ही बाघों की पॉपुलेशन कम हो रही है, ज्यादा छोड़ेंगे तो एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। तो इसीलिए फॉरेस्ट ऑफिशियल्स की जिम्मेदारी है कि इस, इस तरीके के project को जब चलाएं तो पहले तो विलेजेस को कॉन्फिडेंस मिले, क्योंकि दोस्तों ह्यूमन animal कॉन्फ्लिक्ट, ये भाई बाघ हैं, दे आर प्रेडेटर्स, ये तो शिकार करेंगे। तो महावीर जो है, महावीर तो सेटल हो गया था, महावीर का शव मिला भी बताया, लेकिन सुंदरी जो है वो बार बार ह्यूमन हैबिटेट में जाती थी, जिसकी वजह से सुंदरी कई बार अटैक कर देती थी और जिसकी वजह से विलेजेस प्रोटेस्ट कर सकते कर देते थे कि हम नहीं आएंगे, ठीक है। तो इसीलिए यह फैसला लिया गया कि यार इस project को बंद करो और महावीर मर गया है, सुंदरी को वापस लेके आओ। ये टाइमलाइन है। 19 जून 2018 महावीर को उड़ीसा में शिफ्ट किया गया, 28 जून को सुंदरी को उड़ीसा में शिफ्ट किया गया, 13 सितंबर को, देखिए यहां पे कुछ ही महीने बाद 13 सितंबर को एक महिला को लगभग मारी दिया था सुंदरी ने, घायल कर दिया था।
अक्टूबर में एक पैंसठ साल के आदमी को मार दिया था, मतलब सॉरी मारा नहीं था, यहां पे भी घायल कर दिया था, शायद मैंने बोल दिया था मारा था, I am really sorry. Mauled मतलब होता है घायल करना, किसी वन्य जीव का किसी को घायल करना। नवंबर में सुंदरी को फाइनली ट्रैंकुलाइज किया गया, क्योंकि फिर तो खतरा हो जाता। 14 नवंबर को महावीर मरा हुआ मिला, उसका शव मिला। बताइए, project शुरू जून में project शुरू हुआ, आप देख सकते, देख रहे हैं ना क्या क्या हो रहा है। दिसंबर में एनटीसीए ने उड़ीसा और एमपी को बोला कि सुंदरी को वापस एमपी लेके आओ और project को सस्पेंड कर दिया गया। बहुत दुखद घटना। नवंबर 2020 में हाईकोर्ट ने उड़ीसा से रिपोर्ट मांगी कि क्या है हेल्थ स्टेटस सुंदरी का। दिसंबर 2020 में जो एमपी हैं वो नवीन पटनायक को लिखते हैं कि सुंदरी की सेफ्टी सबसे इंपॉर्टेंट है, आप उसको एमपी ले आइए, वापस एमपी भेज दें। और मार्च 24 मार्च 2020 को सुंदरी एमपी आ गई। तो ये इंटरलोकेशन project था जो फेल हो चुका है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आपको tiger नहीं मिलेगा लेकिन आपको पीडीएफ मिल जाएगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.